नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। इस video में हम लोग बात करने वाले हैं Bihar integrated BEd combined entrance test 2024। चार साल का जो integrated BEd चलता है bihar में, जिसमें क्या होता है, BA के साथ आप BEd कर सकते हैं, BSc के साथ आप BEd कर सकते हैं, BA और BSc के साथ आप BEd कर सकते हैं। दोनों कोर्स का सर्टिफिकेट, दोनों कोर्स का डिग्री आपको एक साथ मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ चार साल में। चार साल में आपका BA और BEd दोनों ख़त्म हो जाएगा। चार साल में आपका BSc और BEd दोनों जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। इसमें बीकॉम जो है, बीकॉम वाले जो है वो नहीं कर सकते, ठीक है। बीकॉम वाला जो है वो कोई सब्जेक्ट नहीं है, कोई इसका कोर्स नहीं है कि बीकॉम प्लस BEd हो जाए। तो सिर्फ और सिर्फ BA और BSc के साथ साथ BEd करने का जो ये कोर्स है, चार साल का integrated BEd course Bihar में चलता है और bihar में इसका admission के लिए जो है वो entrace exam लिया जाता है। पिछले video में आपको जानकारी दे दिया गया था और कुछ जानकारी जो है वो इस नोटिस के हिसाब से, यहाँ पे जो नोटिस है इसमें जो है वो जो भी चीज़ लिखा गया है, जो official notice आया हुआ है 2024 में, वो सारा चीज़ आपको इसमें बता दिया जा रहा है। देखिए, इसमें आप लोगों को ये नहीं बताया जा रहा है कि फॉर्म कैसे भरना है। फॉर्म भरना जो है वो स्टार्ट हो चुका है, online form entrace exam के लिए भरना स्टार्ट हो चुका है, तो वो तो आप भर ही लीजिएगा, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भरने से पहले जो जानकारी आपके पास होना चाहिए Online Apply करने से पहले, bihar integrated BEd के लिए Online Apply करने से पहले जो ज़रूरी जानकारी जानना आपके लिए ज़रूरी है, वो इस video में आपको बताया जा रहा है। कौन-कौन जो है वो इसमें admission ले सकते हैं, कौन अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ पे ये एग्ज़ाम होगा, कौन-कौन सा कॉलेज है, कब से कब तक अप्लाई होगा, कितना फीस लगेगा, ये सारा जानकारी आपको इसमें दे दिया जा रहा है। तो बहुत ही ध्यान से देख लीजिएगा video, एक एक चीज़ जो है वो धीरे-धीरे करके आपको समझा दिया जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि bihar integrated BEd का जो entrace exam है वो इस बार आप लोग के ले रहा है, जो नोडल ऑफिस, जो नोडल यूनिवर्सिटी है पूरे bihar में entrace exam करवाने के लिए चार साल का जो BEd है, integrated BEd, उसके लिए बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर bihar यूनिवर्सिटी यानी BRABU Muzaffarpur Bihar, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि इसका जो entrace exam होगा, entrace exam होगा वो मुजफ्फरपुर में ही होगा, मुजफ्फरपुर में ही होगा, उससे बाहर कोई जो वो सिटी में नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह है एग्ज़ाम लेने का, मुजफ्फरपुर। पहले क्या होता था, जब LNMU लेता था तो दरभंगा में भी करवाता था, LNMU जो है वो दरभंगा में भी और मुजफ्फरपुर में भी एग्ज़ाम करवाता था। लेकिन इस बार क्या है, सिर्फ और सिर्फ मुजफ्फरपुर में ही entrace exam आपको देने जाना होगा और bihar में कहीं पे भी जो है वो सेंटर आपको नहीं दिया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ कहाँ जाना है आपको, मुजफ्फरपुर में, ठीक है।
Online Apply का डेट के बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि कॉलेज कौन-कौन सा है, कौन-कौन सा कॉलेज है जो आपको मिलेगा entrace exam के बाद admission लेने के लिए। तो आप, आपके स्क्रीन पे ऑफिशियल नोटिस का लिस्ट है, देखिए क्या लिखा हुआ है। केवल निम्नलिखित चार महाविद्यालयों में BA BEd, BSc BEd course उपलब्ध है। सिर्फ और सिर्फ पूरे bihar में यही चार कॉलेज है जहां पे BA plus B S, BEd और BSC प्लस BEd का कोर्स करवाया जाता है, ठीक है। और ये चार लिस्ट आप देख सकते हैं, वैशाली में है, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यही चार जो है वो कॉलेज का नाम है। Baidyanath Shukla college of education Vaishali Bihar, Vasundhara teachers training college Muzaffarpur Bihar, Mata Sindar, Sita Sundar college of education Sitamarhi Bihar, Shaheed Pramod BEd college Muzaffarpur Bihar. तो ये चार कॉलेज है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का बी integrated BEd के लिए पूरे bihar में, पूरे bihar में सिर्फ और सिर्फ यही चार कॉलेज है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें जो है वो कितना आप कंपटीशन करना पड़ेगा entrace exam में, क्योंकि जो है वो सिर्फ चार कॉलेज है और इसी में सारा पूरे bihar का जितने स्टूडेंट करना चाहेंगे कोर्स वो सारा जो है वो इसी में क्या होगा, admission लेंगे। तो admission लेने के लिए entrace exam होगा, तो entrace exam का कटअप भी हाई जाएगा अगर बहुत ज़्यादा जो है वो स्टूडेंट फॉर्म भरते हैं तो। तो कॉलेज का पता चल गया आप लोग को, सिर्फ और सिर्फ यही चार कॉलेज है जिसमें आपका admission हो सकता है, BSc प्लस BEd और BA प्लस BEd। अब हम लोग जो है वो बात कर चुके हैं कि कहाँ पे entrace exam होगा। तो entrace exam सिर्फ मुजफ्फरपुर में होगा, मुजफ्फरपुर में होगा, उसके अलावा कोई सेंटर नहीं है। आगे बात करेंगे कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो आप लोगों को जो है वो कम से कम ट्वेल्थ में, जो ट्वेल्थ है आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ इंटर में, इंटरमीडिएट में आपको चाहिए पचास परसेंट या फिर उसके बराबर, ठीक है, पचास परसेंट या फिर उसके बराबर आप जो है वो entrace exam दे सकते हैं। पचास परसेंट ट्वेल्थ में है तो आप entrace exam दे सकते हैं, या फिर आप कोई आरक्षण कोटि से आते हैं यानी कि S C S T O B C वगैरह है तो आपको पैंतालीस परसेंट चाहिए। पैंतालीस परसेंट आप लेके आते हैं तो आप entrace exam दे सकते हैं। अगर पैंतालीस परसेंट है, O B C category S C S T है तो ये सारा चीज़ पैंतालीस परसेंट, जनरल कैटेगरी है तो उनको जो है वो पचास परसेंट, ठीक है। ये हो गया हम लोगों का क्वालिफिकेशन की कौन कौन कितना क्वालिफिकेशन चाहिए आपको फॉर्म भरने के लिए इसका। उसके बाद हम लोग बात करेंगे, सीधा हम लोग चलते हैं आप लोगों का जो मेन मेन बात है कि क्या क्या जो डेट है, डेट कब से कब तक है, उसके बाद आप लोगों का बात करेंगे कि कौन-कौन इसमें फॉर्म भर सकते हैं, जो पहले admission ले चुके हैं वो इसमें भरेंगे या नहीं भरेंगे, या फिर अगर कोई करना चाहता है तो उसके लिए फिर कौन सा ऑप्शन खुला हुआ है, ठीक है।
तो देखिए एंट्रेंस टेस्ट का फ़ी के बारे में बात करें कि एंट्रेंस फॉर्म भरने में, अप्लाई करने में कितना फ़ी लगेगा, तो एक हज़ार लगेगा आप लोगों का। जनरल कैटेगरी है, अनरिजर्व कैटेगरी है तो सात सौ पचास रुपया लगेगा आपको। E B C, B C, women, E W S या फिर हैंडीकैप्ड है कोई तो सात सौ पचास रुपया यहाँ पे लगेगा। पाँच सौ लगेगा आपको एस सी एस टी के लिए, ठीक है। ओ बी सी हो गया, चाहे बी सी हो, ई बी सी हो, लड़की जितना है सभी, उसके बाद ई डब्ल्यू एस जनरल के अंदर जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी आता है उनको, ये सारा चीज़ के लिए क्या है सात सौ पचास है। बाकी जनरल के लिए जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी के एक हज़ार और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ, ठीक है। तो ये हो गया फीस के बारे में। आगे हम बात करेंगे शेड्यूल के बारे में, जो एंट्रेंस एग्जाम का शेड्यूल या फिर admission का जो शेड्यूल है integrated BEd के लिए। ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो वो दो नौ दो हज़ार चौबीस यानी दो सितंबर दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट कब है, तो लास्ट डेट है सोलह सितंबर 2024। उसके बाद लेट फाइन के साथ जो लास्ट डेट है वो है बीस, ठीक है, बीस सितंबर 2024। यहाँ पे बीस आठ लिख दिया गया है, ये हो सकता है टाइपिंग मिस्टेक हो। बीस नौ दो हज़ार चौबीस यहाँ पे होना चाहिए। जो लास्ट डेट होगा एडिटिंग और लास्ट डेट ऑफ पेमेंट का आप लोगों का बीस सितंबर 2024। एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एडमिट कार्ड आएगा 24 तारीख को, 24 नौ 2024, 24 सितंबर को आ जाएगा। उसके बाद एग्जाम का डेट संभावित जो है वो है आप लोगों का 29 सितंबर। 29 सितंबर यहाँ पे प्रपोज लिख दिया गया है, तो प्रस्तावित या संभावित जो है वो तिथि आपका entrace exam का 29 तारीख का है, 29 सितंबर 2024। रिजल्ट आपका कब आएगा, entrace exam का रिजल्ट आएगा 4 अक्टूबर 2024 को। 4 अक्टूबर 2024 को entrace exam का रिजल्ट। देखिए शेड्यूल, फीस, उसके बाद जो आपका शहर है या फिर कॉलेज है, कहाँ पे एग्ज़ाम होगा, कहाँ पे admission होने का जो लिस्ट है वो सारा चीज़ आपको बता दिया गया। अब हम जो बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसा सवाल है कि जो आप लोगों का आ, कुछ कॉल आ, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो admission करवा लिए हैं चार साल के सेशन में, जैसे चौबीस अट्ठाईस वाले सेशन है, कहीं पे admission करवा लिए हैं, या फिर तेईस से सत्ताईस में कोई admission करवा लिए हैं। BA BA और BSc में बीकॉम वाले का तो होगा ही नहीं, BA और BSc वाले जो है वो कोई स्टूडेंट ऐसे हैं चौबीस अट्ठाईस सेशन में admission करवा लिए, चाहे सेशन तेईस से सत्ताईस में admission करवा लिए, तो अब वो चाहते हैं कि ये वाला integrated BEd अगर करना चाहें तो वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपको सबसे पहले आप admission करवा चुके हैं तो वहाँ सारा डॉक्यूमेंट आप जमा कर दिए होंगे, ठीक है, जहाँ पे आप admission लिए हैं वहाँ पे तो सारा डॉक्यूमेंट जमा हो गया होगा। तो अगर आपको इसमें अप्लाई करना है, ये वाला कोर्स आपको करना है, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, अगर ये करना ही है तो कीजिए, बार बार अगर आप ऐसे कीजिएगा तो बहुत परेशानी हो गया। तो सबसे पहले आप सोच लीजिए कि अगर आपको यही कोर्स करना है, B S C plus B Ed या B A plus B Ed वाला कोर्स करना ही है, चार साल में पूरा हो जाएगा, चार से पाँच साल में पूरा हो जाएगा, मान के चलिए पाँच साल में लेट सेट होता है तो। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, Online Apply करिए, ठीक है, Online Apply करिए। Online Apply करने के बाद entrace exam दीजिए। entrace exam सिर्फ और सिर्फ मुजफ्फरपुर में होगा और कोई बाकी सेंटर आपको कहीं नहीं दिया जाएगा, सिर्फ मुजफ्फरपुर में सेंटर मिलेगा, दूसरे कहीं जगह नहीं, ठीक है। तो ये भी सोच लीजिएगा, मुजफ्फरपुर में आपको जाके entrace exam देना है। प्रवेश परीक्षा पास होने के बाद रिजल्ट आपका आता है और मेरिट आपका बनता है, मेरिट आपका बनता है तो आप काउंसलिंग करवाइएगा। काउंसलिंग करवाने के बाद अगर लिस्ट में नाम आ जाता है आपका, तभी आप जो है वो पुराना admission कैंसिल करवाने जाइएगा। अगर आप यहाँ पे किसी सेशन में पहले admission ले चुके हुए हैं तो उस admission को तो पहले कैंसिल करवाना पड़ेगा, वहाँ से सारा डॉक्यूमेंट लेना पड़ेगा, तभी आप जाके इसमें admission ले पाएंगे। तो पहले आप सब काम कर लीजिए, मेरिट बना लीजिए, उसके बाद पुराना जो admission है उसको कैंसिल करवाइएगा और वहाँ से डॉक्यूमेंट निकलवा के तब जाके आप admission लीजिएगा। पहले ही आप अगर admission कैंसिल करवा लेते हैं और बाद में लिस्ट में भी नाम नहीं आएगा, मेरिट भी आपका नहीं बनेगा, तो आप दोनों जगह, दोनों जगह admission आपका नहीं हो पाएगा, आपका पूरा साल बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Online Apply कर लीजिए, entrace exam दीजिए। entrace exam देने के बाद आपको क्या करना है, जो है वो मेरिट बनेगा तभी आप जाके पुराना वाला admission को कैंसिल करवा लीजिएगा। जहाँ पे भी आपका admission है कैंसिल करवाने के बाद इसमें जाके admission ले लीजिएगा। इसमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होगा, पहले ही आपको ये दिमाग में रख के चलना है कि इसमें ज़्यादा पैसा खर्च होगा, ठीक है। लगभग आपका तीन से चार लाख रुपया तो मान के चलिए ऐसे ही खर्च हो जाएगा पूरा चार साल में, ठीक है। चार साल के कोर्स में जो है वो आपका BA प्लस BEd या BSc plus BEd चार साल का जो कोर्स होगा उसमें अगर आप करते हैं तो तीन से चार लाख रुपया आपका ऐसे ही खर्च हो जाएगा चार साल में। ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। अब उन, उन स्टूडेंट के बारे में बात कर लेते हैं जो BA में admission लिए हुए हैं और साथ में चाहते हैं कि admission ले ले इसमें भी, तो ये नहीं हो सकता है, ठीक है, ये नहीं हो सकता है। मतलब BA या BSc में आप admission किए हुए हैं और इसमें नाम नहीं कटवा के और चाहते हैं इसमें भी admission ले ले, तो ये ऐसा नहीं होगा। क्योंकि देखिए BEd करने के लिए आपको BA BSc मतलब Graduation जो है वो पास होना पड़ता है, तभी आप BEd कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी आप तो admission ही करवाए हैं तो आप BEd कैसे कर सकते हैं? पहले उसमें पास होइएगा तभी तो admission करवाइएगा। ये एक अलग कोर्स हुआ, अगर आप इसको छोड़ के जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, इसके साथ साथ ये नहीं होगा, ठीक है। इसके साथ साथ चार साल वाला जो BEd है उसमें आपका admission नहीं होगा, आपको दोनों में से कोई एक ही रखना पड़ेगा, चाहे वो चार साल वाला BEd वाला कोर्स कीजिए BA के साथ BEd, या फिर आप डायरेक्ट जो चार साल वाला में admission ले चुके हैं वो Graduation ख़त्म कीजिए, ठीक है। तो ये डिसीजन आपके ऊपर है, अगर आप छोड़ना चाहते हैं इसको तो छोड़िए, लेकिन छोड़ने से पहले मेरिट बना लीजिए। अगर admission होने का टाइम आएगा तब जाके admission कैंसिल करवाइएगा पुराना, पहले ही करवा लीजिएगा। अगर मेरिट नहीं बनेगा, entrace exam भी अगर पास नहीं होता है, मेरिट लिस्ट में नाम ही नहीं आता है, तो फिर जो है वो पुराना admission कैंसिल करवा के कोई फ़ायदा आपका होने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये जो डॉक्यूमेंट है, ये, ये जो नोटिस है, ये आप official website से डाउनलोड कर सकते हैं। इसको, इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Online Apply का, रजिस्ट्रेशन का सारा डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ है। Online Apply करने का फीस वगैरह सारा डिटेल बता दिया गया है, खुद भी आप पढ़ सकते हैं। और कोई जानकारी चाहिए होगा तो नीचे कमेंट कर लीजिएगा। फिलहाल इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।